हेलो गाईस कैसे हो आप साथ आशाय बढ़िया होगे आज हम आपके साथ मिलके बनाने जा रहे हैं चावल में हम डालेंगे यह हमने दो गाजर लिए जो देखिए इस तरह हमने काट लिए और यह एक बॉल मटर के लिए यह ताजे मटर है इसमें डालने के लिए हमने दो प्य स्थाइब से कोई भी डाल सकते हैं तील हमारा बहलाब्गी है अब इस अदरिक लासुन पेश्ट श?' प script को भी इसका बहुती बढ़िया आजाएगा अब हम यह जालते हैं अब इसी में हम थोड़ी सी हल्दी चरास एदम खली रंगा जाए हल्पा का बस और इसको हम दो मिनित के लिए भूम लेंगे अब इसी में हम प्याज और हारी मिर्ट जो हमने काटी है वो डाल देंगे और इसी के साथ ही हम मतर भी डाल देंगे मतर के साथ ही हम गाजर भी डाल देंगे उन सब को अच्छी से मिक्स करके दो मिनिट करें भूम लेंगे आपि के सबही को आ में कम से कम दो से 3 मिनट भून लिया अब इसी में हम जो एक गिलास हमने चावल निकाले वो अच्छे से दोलिये हैं इसको हम डाल देंगे और इसी में हम एक गिलास चावल है हमारा तो दो गिलास पानी डाल देंगे यह देखे दो गिलास पानी हो गया इसको अब हम अच्छे से हिला देंगे तक कि नमक, मिर्च, मसाला, वारक अच्छे से मिक्स हो जाए और इसको अब हम अभी हम फुल आज पे इसको ढख के रख देंगे अब इसको खाली पानी गरम हुआ है और इतनी अच्छी ढखकन खोलते ही महेकारी है कि क्या कहा जाए यह देखे चावल हम आपके सामने देखते हैं यह देखे बस हलका सा इसमें पानी रह गया है बागी चावल हमारे बनके रेडी हो गए यह देखीं, गाईस हमारे चावल एक तम बनके रेडी हो गए है और एक एक दाना हमारी चावल बनी है कितने ही टेश्टी लग रहे है अगर आप हमारे चैनल में पहली बारा है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजी और पूरी हमारी वीडियो देखा करिए ताकि आपको हमारी पूरी रेस्पी अच्छे से समझ में आए देखिए हम एक एक चीज बहुत अच्छे तरीके से बताते हैं कि आप घर की ही समान से सारी चीजे बना सकते हैं और आपको अगर हमारी रेस्पी पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेर जरूर करिए ये देखिए हमारे चावल कितने ही बढ़िया बने इसको आप अगर इस तरह बनाएंगे और खाएंगे फिर आप उंगलियां ही चाटेंगे आप हमारे चैनल में पहली बारा है तो सस्क्राइब जरूर कर दीजे ताकि हमें सपोर्ट मिलता है आपका कि आप हमारे साथ हैं और हमें अंदर से होता है कि हम आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाएं बाबाए